Hello my dear friend, welcome back to my channel. If you have not subscribe it, please subscribe it. और जैसे कि आपको पता है मैं आठ चैप्टर कवर कर चुका हूँ। Today I will discuss about the ninth chapter of the Satish Chandra book Medieval India. तो अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ विजिट कीजिए और स्टार्ट करते हैं बिना डिले किए हुए। लगभग वन एंड हाफ आवर की वीडियो रहेगी जिसमें हम नाइन चैप्टर कवर करेंगे। तो age of Vijayanagara and the Bahmanis and the coming of the Portuguese. सिरका क्या होता है? नियर अबाउट लगभग साढ़े तेरह सौ से पंद्रह सौ पैंसठ तक के बीच में हम बात करेंगे। The Vijayanagar and the Bahmani kingdom. Vijayanagar and Bahmani kingdom dominated India south of the Vindhyas. तो Vijaynagar और जो बहमनी किंगडम थे उन्होंने डोमिनेट किया India को, किसको? South of the Vindhyas. Vindhyachal पर्वत जो है उसके साउथ में for more than two hundred year, 200 साल तक। They not only built magnificent capital, उन्होंने ना ही कि मैग्निफिसेंट बहुत बड़ी बड़ी राजधानियाँ बनाई, सिटी बनाई, but beautified them with many splendid building. Splendid होता है शानदार बिल्डिंग से भी स्प्लेंडेड किया उनको, ब्यूटीफाई किया। And the promoted arts and letter, मतलब जो कला है या लेटर्स के प्रोसीजर को भी बढ़ाया। But also provided for the law and order, उन्होंने क्या है लॉ एंड ऑर्डर को भी प्रमोट किया। And the development of the commerce and handicraft, commerce and handicraft को उन्होंने पिनाकल लेवल पे ले गए, पीक लेवल पे ले गए। दस विल इस तरह से, दस इस तरह से, while the process of the disintegration gradually triumphed in the North India. Triumphed होता है विजय होना। तो ये बोल रहे हैं कि नॉर्थ India में जब क्या है डिसइंटीग्रेशन प्रोसेस मतलब बढ़ते चले गए धीरे धीरे, जो उनके राजा थे, राजा की रा, वो थे Mughal एरिया के वो जो भी राजा थे अलग अलग होने लगे। In the North India, North India में अलग अलग हुए। South India and Deccan had a long spell stable government. तो साउथ India में बहुत लंबा टाइम रहा स्टेबल गवर्नमेंट का। This ended with the disintegration with of the Bahmani empire. तो ये कैसे खत्म हुआ कि डिसइंटीग्रेशन तब बहमनी किंगडम का खत्म हुआ, तभी डिसइंटीग्रेशन हुआ साउथ India का। End of the fifteen century, पंद्रहवीं सेंचुरी के एंड तक की बात है ये। Of the end of the Vijayanagar empire more than fifty years later. उसके बाद बहमनी किंगडम के बाद क्या है Vijaynagar एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन हुआ आप लगभग पचास साल बाद, after it its defeat in fifteen sixty five in the battle of Bannihatti. पंद्रह सौ पैंसठ में जो Vijaynagar एम्पायर हारा था बन्नी हट्टी में, उसके बाद डिसइंटीग्रेशन हुआ साउथ India का। Meanwhile the Indian scene was transferred first with the arrival of the Portuguese. Meanwhile इसी बीच में क्या है Indian scene was transform, India का सीन बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो गया, बदल गया। First with the arrival of Portuguese in south in India, जब चौदह सौ अठानवे में वास्को डी गामा आए थे कलिकट बंदरगाह पे, तो उसका क्या है उनका सीन चेंज हो गया। साउथ में पोर्तुगीज आ गए and their attempt to dominate Indian seas, उन्होंने अटैम्प्ट किया और मतलब एक ट्राई किया उन्होंने किया इंडियन सीज को, समुद्री रास्ते को डोमिनेट करने के लिए। And second the advent of the Mughals, advent होता है आगे बढ़ना मुगल्स का नॉर्थ इंडिया में बढ़ना। And the coming of the Mughals paved the way for the other spell integration in the North India. तो ऐसे मुगल्स आगे आए तो उन्होंने उनका रास्ता पक्का कर दिया किसके लिए, integration of the North India का इंटीग्रेशन होगा। The coming of the Portuguese mark the long era of confrontation between the land based Asian powers and the European powers with the dominated sea. तो ये क्या है कि भाई जो पोर्तुगीज आए उसको क्या बोलेंगे कि उसने क्या छाप छोड़ी कि लॉन्ग इरा बना कन्फ्रंटेशन का between land based Asian power, जो लैंड पे बेस्ड है एशियन पावर है, and the European power which dominated the sea. तो यूरोपियन पावर जैसे पोर्तुगल के आदमी यूरोपियन है तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ। Vijayanagar empire and its foundation and conflict with the Bahmani kingdom. तो Vijaynagar एम्पायर का बहमनी किंगडम के साथ क्या कॉन्फ्लिक्ट था, क्या लड़ाई थी। The Vijayanagar kingdom was founded by Harihar Bukka. Harihar दो बुक्का दो भाई थे, उन्होंने Vijaynagar एम्पायर बनाया था। Who belong to a family of five brothers, जो पांच भाइयों की फैमिली से बिलोंग करते थे। According to a legend they had been in feudatories of the Kakatiyas of Warangal. Warangal जगह है हैदराबाद के आसपास की, तो उसने बोला कि जो वहाँ के ककातिया डायनेस्टी के बंदे थे, उनके फ्यूडेटरीज थे, उनके महंत थे, उनके जो पैसे वाले आदमी थे, जागीरदार थे, later became ministers in the kingdom of Kampili in modern Karnataka. उसके बाद ककातिया से निकल के क्या हो गए, उधर कंपिली कर्नाटका में एक डायनेस्टी थी, उसमें क्या बन गए वो, उसमें मिनिस्टर बन गए उनके उस किंगडम में। When Kampili was overrun, Kampili को ओवररन कुचल दिया गया किसके द्वारा, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, for giving the refuge to Muslim rebel. तो उन्होंने क्या है, मुस्लिम जो रेबेलियन थे उनको पनाह दे दी थी। And the two brothers were imprisoned, तो इन दो भाइयों को जेल हो गई थी, जेल में डाल दिया था। एंड कन्वर्टेड टू इस्लाम, तो इनको कन्वर्ट कर दिया था इस्लाम में। And appointed to deal with the rebel there, और इनको अपॉइंट कर दिया था रेबेलियन के साथ मिलने गुलने में या उनसे अपोज करने में। The Muslim governor of Madurai had already declared himself independent. जो मुस्लिम गवर्नर थे मदुरई एरिया के, उन्होंने क्या है अपने आप को इंडिपेंडेंट कर चुके थे। And the Hoysala ruler of the Mysore, जो होयसला रूलर थे मैसूर के, and the ruler of Warangal also trying to assert their independence, वो भी ट्राई कर रहे थे अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने के लिए, पुख्ता करने के लिए। After a short time Harihar Bukka forsook, उन्होंने क्या हिला दिया, their master, new master and their new faith, उन्होंने क्या हिला दिया, नए मास्टर को और उनके फेथ को, विश्वास को हिला दिया। And at the instance their guru and Vidya Vidyaranya, तो उनके गुरु हैं जो, और या विद्यारण्य, Vidyaranya, they were readmitted to Hinduism, तो वो दोबारा से हिंदुइज्म में आ गए। And establish their capital at Vijayanagar, उन्होंने अपनी कैपिटल इस्टेब्लिश कर ली Vijaynagar में। Some modern scholars do not accept the tradition of their conversion to Islam, कुछ मानते हैं कि वो इस्लाम में कन्वर्ट नहीं हुए, but consider them be among the Nayakas of the Karnataka who had rebelled against Turkish rule. तो कुछ मानते हैं कि भाई ये कर्नाटका के नायक थे जो सेना के कमांडर होते हैं, और इन्होंने टर्किश के खिलाफ रेबल कर दिया था, विद्रोह कर दिया था। The date of the Harihara coronation, coronation मतलब उनका राज तिलक हुआ in place in thirteen thirty six, तेरह सौ छत्तीस में उनका कोरोनेशन हुआ। At first the young king had to contend both the Hoysala ruler of Mysore. तो स्टार्टिंग में उन्हें क्या है, होयसला रूलर थे जो मैसूर के, उनके साथ भी कॉन्फ्लिक्ट रहता था, कम्पीट करना पड़ा। And Sultan of Madurai, Madurai के सुल्तान भी। The Sultan of Madurai was ambitious, जो मदुरई के सुल्तान थे बहुत एम्बिशियस थे, उनके विचार अच्छे थे, मतलब एक्सपेक्टेशन रखते थे लाइफ में अपने आप से। जैसे he had defeated the Hoysala ruler, उन्होंने होयसला रूलर को हरा दिया मदुरई वाले ने। And executed him the barbarous manner, तो बारबियस मैनर, बारबियस का था बहुत भयंकर तरीके से उनको बारबरता से उनको ट्रीट किया, एग्जीक्यूट किया, उनको मार दिया। The dissolution of the Hoysala kingdoms, जो डिजोल्व हो गया Hoysala kingdoms, enabled Harihara and Bukka to expand their tiny principality. उन्होंने अपनी छोटी सी प्रिंसिपैलिटी थी उसको बढ़ाने की कोशिश की, एक्सपेंड करने की कोशिश की। At thirteen forty six the whole of the Hoysala kingdom had pass into the hands of the Vijayanagar rulers. तो बोल रहे हैं कि जब होल होयसला किंगडम्स था ना, वो किनके हाथों में चला गया, Vijaynagar रूलर्स के हाथ में चला गया। In this struggle Harihar and Bukka were aided by the their brothers. तो इस, इस स्ट्रगल में क्या है, हरिहर उसके बुक्का के भाइयों ने सपोर्ट किया, क्योंकि पांच भाई थे। And by their relation who took up the administration of the areas conquered by the efforts, और उनको अलग अलग जगह दे दी। The kingdom Vijayanagar kingdom was the kind of cooperative commonwealth at first. Cooperative क्या सबका सहयोग था, कॉमनवेल्थ थी, सबकी कंबाइंड पूंजी थी। Bukka succeeded his brother to throne of Vijayanagar in 1356, ruled till 1377। तो बुक्का ने क्या है, सक्सीड किया, मतलब अपने भाई के पीछे आए जो हरिहर के पीछे, और गद्दी पर बैठे Vijaynagar में तेरह सौ छप्पन तक, एंड रूल किया तेरह सौ सतहत्तर तक। The rising power of the Vijayanagar empire brought into the clash. तो राइजिंग पावर Vijaynagar की हो रही थी, तो डेफिनेटली कॉन्फ्लिक्ट होगा, लड़ाई होगी आसपास के जो राजा थे, with the many problems both in the south and the north. The in the south its main rival were the sultans of Madurai. South में सुल्तान थे जो मदुरई के, उनके साथ कॉन्फ्लिक्ट होता था। The struggle between Vijayanagar and the Sultan of Madurai lasted for the about four decades, चार डिकेड्स मतलब चालीस साल चला मदुरई के साथ। In by thirty thirty thirteen seventy seven the Sultan Sultan Sultanate of the Madurai had been wiped out, मतलब उसको हैड बीन वाइप्ड आउट मतलब पोछा लगा दिया, बिल्कुल ख़त्म कर दिया था उसको, कर चुके थे ये थर्टीन सेवेंटी सेवन तक। The Vijayanagar empire then conspired, conspired comprise, comprise सम्मिलित था किसके द्वारा, the whole of the South India up to Rameswaram, Rameshwar तक रामे Vijaynagar एम्पायर का वर्चस्व था, including the Tamil country as well as as that of the Cheras Kerala, जो केरला के चेराज थे उनका भी था। To the north however Vijayanagar faced a powerful enemy in the shape of the Bahmani kingdom. तो ये बोल रहे हैं कि नॉर्थ में है, जबकि नॉर्थ में कौन थे, बहमनी किंगडम थे। Vijayanagar faced a powerful enemy in the shape of the Bahmani kingdom. North में क्या थे, बहमनी किंगडम थे। The Bahmani kingdom had into existence come into existence thirteen forty seven, तेरह सौ सैंतालीस में आई। तो मतलब ये क्या है, हरिहर बुक्का के बाद में आई, क्योंकि तेरह सौ छत्तीस में कोरोनेशन हो चुका था, हरिहर का।
Its founder was Alauddin Hasan. तो इसके फाउंडर कौन थे? अलाउद्दीन हसन, बहमनी किंगडम के अलाउद्दीन हसन, एन अफगान एडवेंचरर। तो अफगान के जो एडवेंचरर्स थे वो थे इसके Alauddin Hasan. And he had risen in the service of the Brahman Brahman. तो क्या वो ब्राह्मण के अंडर आगे बढ़ा था, नेम गंगू। तो गंगू हसन के नीचे इसने काम किया था, आगे बढ़ा था। Is therefore known as the Hasan Gangu. तो इसको हसन गंगू भी बोलते थे। एंड आफ्टर हिज कोरोनेशन, उसका राज तिलक हुआ, he assume the title of Alauddin Hasan Bahman Shah. तो कोरोनेशन हो गया, राज तिलक हो गया, उसके बाद इसको क्या बोलने लगे? अलाउद्दीन हसन बहमन शाह। बहमनी किंगडम का राजा था तो बहमन शाह लगा दिया। He is said to have trace his descent from a half mythical hero of Iran and Bahman Shah. तो उसने बोला he is said to have, उसने मतलब कहा भाई उसके बारे में कहा जाता है उसने ट्रेस उसके जो डिसेंट थे, उसके वंशज थे from half mythical hero of Iran. तो हीरो जो ईरान का हीरो था उसका वंशज बताता था, बहमन शाह नाम था जिसका। But according to a popular legend mention in the Ferishta, तो एक मतलब बंदे के अनुसार जिसका नाम था Ferishta, the word Bahman Shah was meant, Bahman Shah का मतलब था to tribute his Brahman patron. तो ये बोलते हैं कि भाई ट्रिब्यूट जो उसका, जिसने इसका संरक्षण किया था बंदे ने, जिसको आगे बढ़ाया था, तो उसकी मतलब ट्रिब्यूट देने के लिए, उसको एक श्रद्धांजलि देने के लिए इस बंदे ने ब्राह्मण बहमन शाह लगाया था। In any case it is from this little that the kingdom was called the Bahmani kingdom. तो इसी बहमन शाह के प्रोसीजर के चलते उसको बहमनी किंगडम बोलने लगे। The interest of the Vijayanagar rulers and the Bahmani sultanates clash in their three separate and distinct areas. तो तीन जगह जगह इनके लड़ाई झगड़े हुए। इन द तुंग तुंगभद्रा दाओब, दाओब मतलब दो नदियों के बीच के एरिया को बोलते हैं दाओब। तो तुंगभद्रा जो कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बीच में in the Krishna and Godavari delta, या फिर कृष्णा और गोदावरी डेल्टा में भी, and the in the Marathwada country, जो मराठवाड़ा कंट्री में भी हुआ था। The Tungabhadra Doab was the region between the rivers Krishna and Tungabhadra. तो रिवर कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच का एरिया वहाँ पे इनका तुंगभद्रा भद्रा, तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ वहाँ पे। And consisting of the thirty thousand square mile, मतलब ये एरिया इतना हमें याद करने की जरूरत नहीं है, तीस हज़ार स्क्वायर माइल था। On account of its wealth and economic resources, तो इसके जो वेल्थ था, इकोनॉमिक रिसोर्सेज थे, it had been the bone of contention between the western Chalukya and the Cholas in the earlier period. तो इसके पास अच्छे पैसे थे बहमनी किंगडम के पास, तो इसलिए ये क्या है आदमियों की नज़रों में था। और उसके वेस्टर्न जो चालुक्योज हैं, वेस्टर्न के चालुक्याज और चोला थे जो इस पीरियड में उनके मतलब उनकी लालसा थी, दे वर यर्निंग और vying for this particular region. Between the Yadavas and Hoysalas later on, तो यादवाज और होसलाज के बीच में भी झगड़ा रहता था इसको लेने के लिए। The struggle for the mastery of Krishna Godavari basin was very fertile and which, तो गोदावरी और कृष्णा के बीच में जो फर्टाइल लैंड थी उसके भी लड़ाई होती थी। With which its numerous ports control the foreign trade of the region. तो इसके पोर्ट से जो वहाँ पे फॉरेन ट्रेड होता था, वहाँ से व्यापार होता था। Regions are often linked up to the with the struggle of Tungabhadra Doab. तो इसीलिए इसका लिंक था तुंगभद्रा दाओब में लड़ाई होती थी, उससे ही कनेक्शन था। In the Maratha country, Maratha country में देखें the main contention was the control of the Konkan and the areas which gave access to it. Konkan area के ऊपर लड़ाई होती थी, या Konkan area was a narrow strip of land between the Western Ghat and the sea.
तो वेस्टर्न घाट और सी के बीच में थोड़ा सा एरिया, उसको कोंकण तट बोलते हैं। इट वाज एक्सट्रीमली फर्टाइल। उसके नीचे मालाबार है जो केरला के आसपास है। तो ये बहुत ही उपजाऊ जगह जमे थी, जगह थी। Included with its port of Goa, Goa का पोर्ट पे, which was an important outlet of the products of the region. यहाँ से प्रोडक्ट जाते थे यहाँ से, as well as for the imports of the horse from the Iran and Iraq. तो यहाँ से ईरान और इराक से भी घोड़े आते थे, और वो आपको पता है कि उस टाइम के ईरान और इराक के घोड़े बहुत ही फेमस थे। He has been noted earlier, as has been noted, आगे हमने पहले नोटेड ही कर लिया ये बात। Good quality horses were not bred in India. तो उनको यहाँ से, अ, मतलब गुड क्वालिटी यहाँ पे पैदा नहीं होती थी घोड़ों की। The import of the horses from Goa was thus a great importance in the southern states. तो गोवा में घोड़े मंगवाते। Military conflict between Vijayanagar and the Bahmani kingdom were almost a regular feature. ये नॉर्मल का फीचर था, डेली होता रहता था उनके साथ। And lasted as long as this kingdoms continue, जब तक रहा, जब तक ये किंगडम रहे, बहमनी किंगडम और Vijaynagar kingdom. This military conflict resulted in widespread devastation. Devastation मतलब बिल्कुल तना, मतलब विनाश हो गया of the contested areas and neighbouring territories. जो कंटेस्टिंग एरिया थे या उन जिन पे विवाद रहता था या नेबरिंग टेरिटरीज में। एक countryside loss of life, loss of life हो गया था एंड प्रॉपर्टी, बोथ साइड्स सेक मतलब लूट लिए गए थे एंड बर्नड, जला दिए गए थे towns of the villages. Imprisoned, sold into slavery man, और उनको गुलाम करके बेच दिया आदमियों को, and women and children. The committed various other barbarities, मतलब बहुत बड़ी बर्बरता को फैलाया। Thus in 1367 when a Bukka first assaulted the fortress of the Mudkal in disputed Tungabhadra Doab. Tungabhadra जो दाओब था, एरिया था, उसमें क्या है, एक जगह है मुदगल, वहाँ पे उसके किलो पर इसने अटैक किया। ही स्लोटर्ड द एंटायर गैरिशन, पूरी जो गैरिशन या छावनी थी उसको स्लोटर्ड, गला काट दिया इन्होंने, एक्सेप्ट वन मैन, एक आदमी को छोड़ के। When this news reach to the Bahmani sultan, तो बहमनी में पहुँची जब ये न्यूज़, ही वाज एनरेज, वो गुस्सा हो गए, एंड ऑन मार्च वोड, कसम खाई, that he would not sheath his sword till he had slaughtered, तो वह अपनी तलवार को म्यान में नहीं डालेगा तब तक ही had slaughtered 100,000 Hindus in revenge, जब तक उसने मतलब एक हज़ार, मतलब एक सौ हज़ार आदमी नहीं मारे रिवेंज में, गुस्से में। In spite of the rainy season the opposition of the Vijayanagar forces he cross the Tungabhadra. उसने रेनी सीजन के होते हुए भी जो तुंगभद्रा नदी को क्रॉस कर दिया था। First time the Bahmani Sultan had in person entered Vijayanagar territories. पहली बार कोई मतलब बहमनी राजा था Vijaynagar में टेरिटरी में गया था। Vijayanagar king was defeated in the battle and retreat into jungle. तो Vijaynagar का राजा हार गया और रिट्रीट हो गया, पीछे हो गया, जंगल में घुस गया। We hear for the first time the use of artillery both sides during the battle. तोपें यूज हुई दोनों साइड में। And the victory of the Bahmani Sultan was due to his superior artillery, तो उसके पास अच्छा, बहमनी किंगडम के पास अच्छी तोपखाने थे, इसलिए वो जीत गए। एंड मोर एफिशिएंट कावलरी, घुड़सवार भी अच्छे थे। The war dragged on for several months, बहुत महीनों तक चलती रही। But the Bahmani Sultan could neither capture the raja nor his capital, ना तो वो राजा को कैप्चर कर पाया Vijaynagar के को, बुक्का को, ना ही वो उसकी कैपिटल को, राजधानी को। In the meanwhile wholesale slaughter of man, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में आदमियों का गला काट दिया गया। Women and children went on. Finally both the side exhausted, side were exhausted, मतलब वो दोनों साइड खत्म हो चुके थे, एग्जॉस्टेड थक चुके थे। And decided to conclude a treaty, एक संधि बनाई उन्होंने, एक संधि ट्रीटी की। This treaty restored the old position whereby the Doab was share between the two. Doab जो एरिया था कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बीच में, वो उनको आधा आधा बांट लिया। Even more important, it was agreed that since two kingdoms would remain neighbours for a long time, it was advisable to avoid cruelty in war. तो ऐसा माना गया कि भाई आगे क्रूएल्टी नहीं करेंगे वार में। It was therefore stipulated that in future wars, जो आगे आने वाली वार में helpless and unarmed inhabitants should not slaughtered, तो जिनके पास हथियार नहीं है, नॉर्मल जनता, उनको स्लोटर्ड, उनका गला नहीं काटना चाहिए। Although this accord was not fully implemented, इस चीज़ को अच्छी तरह से इम्प्लीमेंटेड नहीं किया गया। It help to make warfare in the South India more human, तो इसने हेल्प किया वारफेयर को साउथ इंडिया में मोर ह्यूमन अच्छे तरीके से। Having strengthen its position in South India, जैसे साउथ इंडिया में पोजीशन स्ट्रेंथ करने के बाद by eliminating the Sultanate of Madurai, तो अपने आप को स्ट्रेंथ करने के लिए पोजीशन साउथ इंडिया में और एलिमिनेटिंग करने के लिए सुल्तान और Madurai, the Vijayanagar empire embarked upon a policy of expansion. तो Vijaynagar एम्पायर ने क्या स्टार्ट कर दिया, policy of expansion towards the eastern sea coast under Harihara two. तो अंडर हरिहरा टू के अंदर जो Vijaynagar एम्पायर है उसने क्या है स्टार्ट कर दिया एक पॉलिसी ऑफ एक्सपेंशन बढ़ाने का ईस्टर्न सी कोस्ट में। जो ईस्टर्न सी कोस्ट है, मान लो आंध्र प्रदेश टाइप के, और Harihara two thirteen seventy seven to fourteen zero four तक ये रहे। There were a series of Hindu principalities in the region, बहुत सारे हिंदू प्रिंसिपैलिटी थी, मुख्य एरिया थे यहाँ पे। The most notable being the Reddys, Reddy रहते थे on the upper reaches of the delta, delta के ऊपर एरिया में। The ruler of the Warangal, ruler जो वहाँ के राजा थे वारंगल के, in the lower reaches of the Krishna Godavari delta, Krishna Godavari delta में। The rulers of the Odisha to the north as well as Bahmani sultans were also interested in the area. तो बहमनी भी इंटरेस्टेड थे और जो उड़ीसा में राजा थे वो भी इंटरेस्टेड थे इस एरिया में, जो गोदावरी और कृष्णा के बीच का डेल्टा एरिया था। Although the rural ruler of the Warangal had helped Hasan Gangu in his struggle against Delhi. तो वारंगल के जो राजा थे उनका हसन गंगू का जब दिल्ली वाले राजाओं के साथ कॉन्फ्लिक्ट था उसमें हेल्प किया था। His successor had invaded Warangal, but उनके सक्सेसर थे जो हसन गंगू के, उन्होंने क्या है सक्सेसर जो उसके वंशज थे उन्होंने अटैक कर दिया था वारंगल पे। And seize the stronghold of Colas तो and the hill of fort Golconda, Golconda fort और कोलाज की जगह पे कंट्रोल कर लिया था। Vijayanagar had been too busy, Vijaynagar भी बहुत बिजी था in the south to intervene, हस्तक्षेप करने में साउथ में। The Bahmani Sultan fixed Golconda as the boundary of his kingdom. Bahmani ने अपना गोलकंडा में झंडा गाड़ दिया and promise that neither he और nor his successor would encroach against Warangal any further. उन्होंने कह दिया गोलकंडा तक हम आ गए हैं, आगे नहीं बढ़ेंगे, वारंगल तक इतना ही रहेंगे। To seal this agreement the ruler of the Warangal presented the Bahmani Sultan to throne set valuable jewels. तो वारंगल का जो राजा था उसने बहुत सारे ज्वेल्स दिए थे उसको, बहमनी किंगडम के राजा को। It is said that it had been originally prepared as present to the Muhammad Tughlaq. तो ये बोल रहे हैं कि यह कहा गया है, इट इज सेड दैट, यह कहा गया है कि it had been originally prepared, जो ज्वेल्स थे ना वो प्रिपेयर किए गए थे मोहम्मद तुगलक के लिए, बट उसको देने पड़े। The alliance of the Bahmani kingdom and Warangal lasted for पचास साल, जो पचास साल तक ये बहमनी किंगडम का अलायंस और वारंगल वालों का चला। And was a major factor in the inability of Vijayanagar empire to overrun the Tungabhadra Doab. तो इन दोनों ने हाथ मिला लिया तो विजयनगर की पावर कर्टेल हो गई या स्टेम हो गई, बीच में रोक दी। To stem the Bahmani offensive in the area, तो उसको रोका बहमनी को ऑफेंसिव होने से इस एरिया में। The battles between Vijayanagar and the Bahmani are described in the great detail by medieval writers. However, they are not much historical importance to us. हमारे लिए important नहीं है। The position of the two sides remaining more or less the same, with the fortune of war swimming sometimes to one side, मतलब एक साइड कभी उसका भाग्य चला गया, एक बार इधर आ गया, sometimes to इधर। Harihara two was able to maintain his position in the face of the Bahmani Warangal combine. The, his, his greatest success was in the wresting, wresting मतलब छीनना किसी से, एक झटके से छीनना, Belgaum and Goa in the west of the from Bahmani kingdom. He also sent an expedition to Sri Lanka. No to Sri Lanka में भी एक्सपीडिशन भेजा था किसने, वेस्ट, ये अपना बहमनी किंगडम ने। After a period of confusion Harihara two was succeeded by Devaraya one. तो हरिहरा टू के बाद कौन आया, Devaraya one. Devaraya one fourteen zero four to fourteen twenty two. Early in this region, Vijayanagar empire के हरिहरा थे। Early in this region there was a renewed fight for the Tungabhadra Doab. Tungabhadra Doab के लिए फिर दोबारा से रिन्यू होगी लड़ाई। He was defeated by the Bahmani cooler ruler Firoz Shah. तो फिरोज शाह के द्वारा फिर हरा दिया गया बहमनी रूलर के द्वारा, रूलर के द्वारा। He had to pay ten lakhs of horns, उसको दस लाख होन्स देने पड़े थे, एंड पर्ल्स मोती देने पड़े थे। एलिफेंट्स वाज इंडेमनिटी, मतलब समाधान के लिए उसने इतना देना पड़ा। He also agreed to marry his daughter to Sultan. तो उसने उसको एग्री होना पड़ा कि मैं सुल्तान को अपनी बेटी की शादी कर दूंगा। एंड सीडिंग प्रदान करके to him dowry bank Bankapur in Doab in order to obviate. Obviate क्या होता है, किसी चीज़ को मतलब गुमनामी में चला जाना, ऑल फ्यूचर डिस्प्यूट्स। ओबिएट मतलब कम कर देना, टाल देना उनको आगे आने वाली लड़ाई को। तो Bankapur in Doab in order to obviate all the future dispute, जो फ्यूचर डिस्प्यूट्स को भुला देने के लिए उसने कहा कि भाई, या उनको भूल जाने के लिए उसने दहेज में मिला बंकपुर जगह है, जो बंकापुर जगह है। The marriage was celebrated with a great pomp and show, मतलब बहुत सारा आडंबर हुआ, दिखावा हुआ। When Firoz Shah Bahmani arrived near Vijayanagar for the marriage.
Devaraya came out of the city, Devaraya city में आया and met him with a show of great splendour, बहुत शानदारी दिखाई उसने देवराय ने। For the gate of the city to the palace, जो सिटी का गेट था उससे पैलेस तक, महल तक, which was a distance of ten kilometre, the road was spread with the clothes of gold velvet. Can you imagine, gold velvet के वहाँ पे मतलब बिछाए हुए थे, जैसे रेड कारपेट होता है उसके लिए। And satin and other rich stuff, satin भी जो रेशम का कपड़ा होता है साटिन, तो वो बिछाया गया था और रिच स्टफ बिछाया गया था। द टू मोनार्क रोड, मतलब राइड की सेकंड फॉर्म रोड, वो घुड़सवारी की उन्होंने on the horse back together from the centre of the city square, city square से वहाँ तक अपने घर तक वो दस किलोमीटर दूर तक चले। And the relation of the railway joined the cavalcade, जो घुड़सवार थे अलग से, and marching on foot before the two kings, and the festivals lasted three day, तीन दिन तक शादी चली थी। कितना उसमें पूरा भव्य शादी की थी। This was the first political marriage of its type of in South India. Earlier the ruler of Kherla in Gondwana had married his daughter Firoz Shah Bahmani in order to effect peace. तो खेरला, खेरला जो जगह है उसमें गोंडवाना जगह है जो, उसके राजा ने भी अपनी बेटी की शादी फिरोज शाह बहमनी से की थी। It is said that the prize princess was favourite queen of Firoz, तो वो प्रिंसेस क्या थी, फे-, फेवरेट थी फिरोज की। And however this marriage could not by themselves bring about peace, ये मैरिज भी पीस नहीं ले, पीस नहीं लेकर आई थी, शांति नहीं लेकर आई थी। The question of the Krishna Godavari basin led to the renewed conflict between Vijayanagar empire. तो question of Krishna Godavari basin का था, उसने रिन्यू कर दिया था conflict between Vijayanagar and the Bahmani kingdom and Odisha. Following a confusion in the Reddy kingdom, Deva Raya entered into alliance with the Warangal and for partitioning the kingdom between them. Devaraya enter हो गए किसमें, एक अलायंस में विद वारंगल, वारंगल के साथ एक अलायंस बनाने उन्होंने for participating the kingdom between them. तो उनके किंगडम के मतलब बहमनी से बचने के लिए देवराय ने इधर वारंगल से संधि कर ली थी। वारंगल डिफेक्शन, मतलब वारंगल ने क्या धोखा दे दिया, डिफेक्शन कर दिया from the side of Bahmani kingdom and change the balance of power in the Deccan. तो balance of power Devaraya Vijayanagar की साइड आ गया। Devaraya was able to inflict a shattering defeat, shattering मतलब तोड़ देने वाली defeat on Firoz Shah Bahmani and annex the entire Reddy territory up to the mouth of the Krishna river. Krishna river तक उन्होंने ध्वस्त कर दिया और देवराय आगे बढ़ गया। Devaraya one not neglect the arts of the peace, उसने कला की मतलब जो शांति कला थी उसको नहीं छोड़ा। He constructed a dam across the Tungabhadra so that he could bring the canals into the city to relieve the shortage of water. उसने एक दाओब एरिया में तुंगभद्रा नदी पे वो डैम बना दिया ताकि वो पानी को यहाँ लेके आ सके। It irrigated the neighbouring fields also, for we are told that the canals increase the revenue by three lakh fifty thousand parodos. तो ये वहाँ की करेंसी है, इतना मतलब उसने परदोस इतना पैसा कमा दिया उस सिंचाई करने से ही। Also built a dam on the river Haridra for irrigation purpose, Haridra नदी पे भी इरिगेशन पर्पज के लिए डैम बना दिया। After some confusion, Devaraya second, 1425 to 1426, who is considered the greatest ruler of dynasty. Devaraya two greatest ruler बताते हैं डायनेस्टी का, Vijaynagar एम्पायर का, ascended the throne on at the Vijayanagar. In order to strengthen his army, he recognized his army, incorporated in many features of the army of Delhi Sultanate. अच्छी आर्मी बनाई उसने दिल्ली सल्तनत के जो आर्मी की स्ट्रेटजी थी या उसके जो प्रोविजन थे इसमें उसने रेप्लिकेट किए या एमुलेट किए। According the Ferishta, Devaraya two felt that superiority of the Bahmani army was due to their sturdier, मतलब अच्छे घोड़े थे जो दृढ़ घोड़े थे, and their larger body of mounted arches, archers थे जो उनके धनुषधारी थे। He therefore enlisted 2000 Muslim cavalry men and gave them jagir and commanded all the Hindu soldiers and officers to learn the art of archery for them. तो उसने क्या किया भाई, सभी आप लोग आर्चरी सीखो, मेरे जो राज्य के आदमी हैं। The employment of the Muslim two Muslims in the Vijayanagar army was not new, वो नई नहीं थी। Devaraya one is said to have kept ten thousand Muslim in the army, वो दस हज़ार मुस्लिम रखते थे। Ferishta tells us that Devaraya two assembled sixty thousand Hindus work skilled in archery, साठ हज़ार जो धनुषधारी थे उनको रखा उन्होंने हिंदुओं को भी। Besides eighty thousand cavalry and twenty thousand infantry, इतना ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, ये टू लाख इन्फेंट्री थी। तो these figures may be exaggerated, मतलब फिगर्स को बढ़ा चढ़ाकर बताया जा सकता है। However the collection of the large cavalry for standing army made with Vijayanagar empire, घुड़सवार अच्छे इकट्ठे कर दिए और जो स्टैंडिंग आर्मी थी उसको बढ़ा दिया Vijayanagar empire. More centralise polity होगी than the any of the earlier Hindu kingdom in the south, even though it must have put a strain on the resources of the state. तो इसको पुट करना चाहिए strain on the resources of the state since most of its goods mount had to imported. उसके जो माउंट्स हैं, जो किले हैं, एरिया है, तो उसको उसने क्या था, कंट्रोल करना था। Even though it must have put a strain, strain मतलब उसको खींच दिया भाई, वहाँ टेंशन बना दी on the resources of state since most of the good mounts had to be import, import करने थे। And the Arabs who control the trade charge high price for them, उन्होंने ज़्यादा प्राइस लिया। With the new army Devaraya to cross the Tungabhadra river in 1433 and try to recover the Mudgal. तो नई आर्मी आई, देवराय टू ने क्या किया, क्रॉस द तुंगभद्रा रिवर, उसने तुंगभद्रा रिवर को क्रॉस कर दिया 1443 में and try to recover Mudgal, Mudgal area को एंड बांकापुर को भी। It is which were the south of the Krishna river, जो कृष्णा रिवर के साउथ में had been lost to the Bahmani Sultan earlier, Bahmani Sultan को उसने गवा दिए थे पहले, हैड बीन लॉस्ट कर दिए थे। And there three hard battles were fought, तीन बहुत कड़ी कड़ी लड़ाइयाँ लड़ी गई। But in the end of the two head sides had to agree the existing frontiers, जो भी जिस बाउंड्री पे जिस पे था उस पे ही फिर एग्रीमेंट हो गया। नुई Nuniz, Nuniz a Portuguese writer, Nuniz कौन थे, पोर्टुगी पुर्तगाल के राइटर थे। Of the sixteen century tells us the kings of Quilon, Quilon जगह है जो श्रीलंका में है, तो Quilon Sri Lanka and Pulicat, Quilon India में ही है, क्विलिन श्रीलंका या Pulicat, Pegu and Tenasserim in Burma and Malaya जो है, paid tribute to Devaraya two, उन्होंने क्या मतलब कर दिया था इसको देवराय टू को। It is doubtful whether the Vijayanagar rulers were powerful enough on the sea to extract regular tribute to from Pegu and Tenasserim, मतलब मलाया पेनिनसुला से वो लेने के लिए काबिल थे या नहीं थे। Perhaps that was meant was that the rulers of these countries were in contact with the Vijayanagar. शायद ऐसा हो सकता है कि वो रूलर राजा थे यहाँ पे, रूलर थे, वो कॉन्टैक्ट में होंगे Vijaynagar एम्पायर के। हैड सेंट प्रेजेंट्स, उन्होंने तोहफे भेजे होंगे, एम्बेसीज लगाई होंगी यहाँ पे, अपने राजदूत भेजे होंगे to secure its goodwill.
मतलब वो इसकी अच्छी नज़रों में गुड बुक्स में रहे शायद maybe like they have sent their ambassadors to the particular area of the Vijayanagar Empire. Sri Lanka, however, had been invaded a number of times. Sri Lanka पे बहुत बार अटैक हुए हैं, बहुत बार। This could not have been attended with a strong navy. तो ऐसा क्या नहीं है कि भाई इसको स्ट्रॉन्ग नेवी के बिना ऐसा अटैक नहीं किया जा सकता था। Under a series of capable rulers, Vijayanagar rulers जो थे, कैपेबल रूलर्स थे जो, उनके बाद Vijayanagar emerged as the most powerful and wealthy state. Wealthy state हो गया था strong during the first of the fifteen century, जो पंद्रहवीं सेंचुरी के स्टार्टिंग में ही बहुत अफ्यूलेंट लाइफ स्टाइल जीने लगे थे आदमी, और they have mustered huge amount of money. The Italian traveller Niccolo Conti who visited Vijayanagar in 1420, Italy के जो निकोलो कॉन्टी थे 1420 में आए थे, had left us a graphic account of it. उन्होंने क्या है ग्राफिकल अकाउंट छोड़ रखा हमारे लिए। ही सेज, वह कहते हैं द सर्कमस्टांसेस सर्कमफेरेंस, जो उसकी टेरिटरी थी या बाउंड्री थी, फ्रंटियर थे ऑफ द सिटी 60 माइल्स, 60 माइल की थी। It walls carried up to the mountains, मतलब इतनी ऊँची ऊँची दीवार थी माउंटेन्स थी, and close the valley at the their foot, और नीचे वैली थी। In the in this city there are estimated to be 90,000 man fit to bear arms, तो मतलब 90,000 आदमियों के पास हथियार थे। This king is more powerful than the all other kings in India, बहुत पावरफुल थे कृष्ण देव राय टू। फरिश्ता सेज, फरिश्ता भी कहते हैं the princes of the house of Bahmani maintain their superiority by valour only foreign power. तो अपनी जो सुपीरियरिटी दिखाते थे, अपनी वीरता दिखाते थे इन पावर में रहने के लिए। Wealth and extent of the country the rise of the Vijayanagar Vijayanagar greatly exceeded them. तो जितना ये एक्सपेंड किए हुए थे उसके लिए हमेशा अपने वैल्यू और दिखाते थे, सुपीरियरिटी दिखाते थे अलग राजाओं से भी। The Persian traveller Abdul Razzaq, Persian के जो ट्रेवलर हैं अब्दुल रजाक क्या कहते हैं, who had travel widely in outside India, visited Vijayanagar in the Devaraya reign of the Devaraya two. Devaraya two के टाइम पे आए जो अब्दुल रजाक थे, ये पर्शियन ट्रेवलर थे। ही गिव्स ग्लोइंग अकाउंट, मतलब चमकता हुआ वृत्तांत बताते हैं of the country, saying that this later prince, जो बाद में प्रिंस आए, राजा आए, has in in dominion 300 ports, उनके पास 300 पोर्ट्स थे, each of which is equal to Calicut, and on the terra firma is territories comprise a space of 3 months journey. तो तेरह फर्मा मतलब 3 महीने लगे थे उसको इस पोर्ट्स भी जाने के लिए। All travellers agree that country was thickly populated, बहुत ज़्यादा जनता थी यहाँ पे, and with numerous towns and villages. Abdul Razzaq says, Abdul Razzaq क्या कहते हैं, the country is for most part well cultivated, यहाँ पे फर्टाइल लैंड थी, कल्टिवेटेड अच्छा होता था। The troops amounted in number of 11 lakh, 11 lakh तक ट्रूप्स थे यहाँ पे। Abdul Razzaq considers Vijayanagar to be the one of the most splendid city, बहुत शानदार सिटी मानी जाती है अब्दुल रजाक के द्वारा। Anywhere in the world he had seen और हर्ड ऑफ, उसने जो ऐसा अब तक जो सुना हो या देखा हो सबसे अच्छी सिटी थी Vijaynagar एम्पायर अब्दुल रजाक के अकॉर्डिंग। ये पर्शियन ट्रेवलर थे। Describing the city he says, वे कहते हैं it is built in a such manner, ऐसे तरीके से बनी हुई थी दैट सेवन सिटाडल, सात जो बड़े दुर्ग थे, and the same number of the walls enclose, तो उतने ही वाल जितने मतलब सिटाडल थे उतने ही नंबर ऑफ वाल्स उनको चारों तरफ थी। द सेवन फोर्टेस, जो किले थे। सेवन्थ जो दो किला था which is placed at the centre of the others, वो सेंटर में था। The occupies an area of ten times larger than the market place of the city of Herat. Herat से दस गुना लंबा चौड़ा उसका किला किला था। Starting from the palace there were four bazaar, चार बाजार थे, which were extremely long and broad. As was Indian customs, people belonging to the one caste और profession lived in the one quarter of the town. एक मतलब जो प्रोफेशन के आदमी थे एक जगह रहते थे। The Muslim appear to have lived in separate quarters provide for them, separate quarter में रहते हैं Muslim. In the bazaars as well as the in the king palace one sees numerous running streams and canals formed on the chisel stone. मतलब एक काट छाट के स्टोन्स पे घर बनाए हुए थे, पॉलिश्ड एंड स्मूथ थे। Another travel later traveller says that the city was a larger than the Rome. Rome से भी सिटी बड़ी थी, one of the biggest town in the western world at that time. The kings of the Vijayanagar were reputed to be very wealthy, उनको बहुत पैसे वाला माना जाते थे। Abdur Razzaq mention that tradition that in king palace was were several cell like basins filled with bullion. तो ये है कि भाई जो किंग का पैलेस था ऐसे मतलब भरा हुआ था बहुत बुलियन से, सोने से, फॉर्मिंग वन मास, ऐसा इतना चमकदार उसका किला था। द होर्डिंग ऑफ वेल्थ, मतलब पैसा इकट्ठा इतना कर रखा था by ruler was ancient tradition, परम, पुरानी परंपरा थी पैसा इकट्ठा करना। However such hoarded wealth remained out of the circulation, sometimes invited foreign attack. मतलब बहुत बार इससे क्या है, ज़्यादा सोना था तो बाहर आउटसाइडर भी अटैक करते थे। आज, आज भी आपने देखा होगा कि वहाँ पे साउथ इंडिया में the people are very fond of wearing so many gold items or jewels. That's why, like, it may be one of the reason that's why people are having huge amount of gold jewelry along with them, क्योंकि जो Vijaynagar एम्पायर था बहुत पैसे का था। तो Bahmani kingdom and its faction disintegration, Bahmani kingdom के बारे में देख लेते हैं। History of the rise of the Bahmani kingdom and its conflict with the Vijayanagar empire till the death of the Devaraya two 1446 has already been traced. तो हिस्ट्री देख ली है हमने इसकी मृत्यु से जो सोलह सौ छियालीस के बाद की ऑलरेडी उनको देखा, कॉपी किया जिसका, ट्रेस कर जिसका। The most remarkable figure in the Bahmani kingdom during the period of was Firoz Shah Bahmani, जो तेरह सौ सतानवे से चार चौदह सौ बाईस तक थे। He was the well acquainted with the religious science and the commentaries in the Quran. मतलब उन्होंने रिलीजियस चीज़ों की नॉलेज थी उनको, साइंस का, एंड कमेंटेटरीज हैं जो कुरान में, उससे वो एक्वेंटेड था, जाना पहचाना था। जूरिस्प्रूडेंस उसकी चतुरता थी जो, he was particularly fond of natural science such as botany. वो फॉन्ड किसका शौकीन था, बोटनी का, ज्योमेट्री का या लॉजिक का। He was a good calligraphist. तो कैलीग्राफी क्या होता है, किसी चीज़ को अच्छे से ढंग से बनाना लिखना, तो कैलीग्राफी का शौकीन था। And a poet and often compose extreme verses, तो बहुत एक्सटेम्पोर जो वो दोहे बनाते थे, एक्सटेम्पोर दोहे बनाते थे। According to the Firishta he was well versed not only in Persian, Arabic, Turkish but also in Telugu and Kannada, Marathi. तो फरिश्ता के अकॉर्डिंग, राइटर के अकॉर्डिंग वो सब कई लैंग्वेज जानता था, Telugu, Kannada, Marathi, Persian, Arabic and Turkish. He had a large number of wives, बहुत सारी वाइफ थी उसकी हरेम में, जहाँ पे लेडीज रहती हैं उसको हरेम बोलते हैं। From various countries and regions including many Hindu wives and were also all told that he used to converse With the each of them in their own language. तो हर आदमी से क्या है बातें करता था, हर लेडी से बातें करता था उसकी लैंग्वेज में। Firoz Shah Bahmani was determined to make Deccan the cultural centre of India. Firoz Shah ने मान लिया था कि भाई साउथ को कल्चरल सेंटर बनाएँगे। The decline of the Delhi Sultanate help him, उसको हेल्प किया दिल्ली सल्तनत डिक्लाइन होने के बाद। For many learned people migrated from Delhi to Deccan. तो जो सीखे सिखाए आदमी थे, लर्न पीपल थे जो they were very eager to knowledge, that's why they have migrated from Delhi to South India and it like increase the motto of the Bahmani kingdom, Firoz Shah Bahmani. The king also encouraged learned men from Iran और इराक से भी उन्होंने बुलाया। He used to say that the things should draw around them the he learned and meritorious person of all nations so that their society might obtain information and thus acquire some of the advantage acquired by the traveling into the different region of the globe. मतलब ये चाहता था कि भाई अलग-अलग जगह से बहुत ज्ञानी आदमी मेरे पास आए और उनको जो ज्ञान है मैं लूँ और अपने इसको आगे आगे बढ़ाऊँ। He generally spent his time midnight in the company of the divines, poets and generally spent his till midnight. Divines और पोएट्स के साथ रहता था या जो हिस्ट्री के रिसाइटर्स थे उनको जापते थे या बताते थे। The most learned and witty among his courtiers, जो बहुत अच्छा मतलब नॉलेज वाला या चालाक आदमी कौन था, कोर्टियर्स के दरबार में था। He had read the old and new testaments, तो नए भी या पुराने भी जो सबूत थे या पुख्ता सबूत जो मतलब पुरानी हिस्ट्री के होते थे। रिस्पेक्टेड द टेनेंट्स, जो ऑल रिलीजन, हर रिलीजन के जो मेन टेनेंट्स होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, उनकी रिस्पेक्ट की। फरिश्ता कॉल his ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम, तो फरिश्ता उसको ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम कहते हैं। His only weakness being the fondness of the drinking and wine and listening to music. वो गाना सुनता था और दारू वगैरह पीता था, इसलिए उसकी वीकनेस बताई फरिश्ता ने। The most remarkable step by Firoz Shah Bahmani was the induction of the Hindus in the administration of a large scale. उसने इंडक्शन कर दिया था बहुत सारे हिंदूज का अपने किंगडम में। It is said that his time the Deccani Brahmanas became dominate in the administration. उसके टाइम में जो दक्षिण के ब्राह्मण थे उन्होंने डोमिनेट कर लिया था एडमिन काम में, and particularly in the revenue administration, revenue administration में। The Deccanese Hindus also provided a balance against the influx of the foreigner. तो डेकनीज हिंदू थे जो, उन्होंने क्या बैलेंस दिया अगेंस्ट द इन्फ्लक्स ऑफ जो फॉरेनर वहाँ पे अटैक करने आते थे उनसे हिंदू लड़ते थे। Firoz Shah Bahmani encourage the pursuit of astronomy, तो उसने क्या इंकरेज किया, एस्ट्रोनॉमी को बढ़ावा दिया। Built an observatory near Daulatabad, Daulatabad के पास में ऑब्जर्वेटरी बनाई जिसके बारे में एस्ट्रोलॉजी के पढ़ने के बारे में, तारों के बारे में पढ़ने के लिए। He paid much attention to the principal ports of his kingdom Chaul and Dabhol. तो उसने चाहोल और दभोल जो उसके पोर्ट थे वहाँ पे भी जोर दिया, which attracted trading ships from the Persian Gulf and Red Sea. तो वहाँ पे क्या आते थे, रेड सी से और पर्शियन गल्फ से शिप्स आते थे। And brought him the luxury good from all over parts of the world. तो उसके पास बहुत पैसा आता था, बाहर से भी बिजनेस करता था। तब आगे चलते हैं। Firoz Shah Bahmani started the kingdom of expansion toward Berar by defeating the Gond Raja. Firoz Shah Bahmani ने क्या स्टार्ट कर दिया था, बहमनी किंगडम को एक्सपेंड करना स्टार्ट कर दिया था towards Berar by defeating the Gond Raja, Gond Raja को डिफीट करके बेरार की तरफ। And Narsingh Rai of Kherla, Kherla के नरसिंह राय को हराकर भी वहाँ बढ़ा दिया था अपना वर्चस्व। The red Rai made present of the forty elephants, पाँच माउंट्स और गोल्ड। तो चालीस हाथी राय ने प्रेजेंट किए थे इसको, और पाँच माउंट्स ऑफ गोल्ड मतलब बड़े बड़े बर्तन गोल्ड के, and fifty mounds of silver, silver के। He daughter of the Rai was also married to Firoz, जो राय की बेटी है उससे फिरोज से शादी हो गई थी। Kherla was restore to Narsingh, Kherla को दे दिया गया था वापस नरसिंह को, who made an Amir of the kingdom and given robes of the state including an embroidered cap. तो उसको एक मतलब रोब क्या होता है, चोला जो पहनते थे राजा, जैसे पीछे लटकता चलता है मूवी में देखा होगा आपने, तो उसको वो दिया और उसको एक एम्ब्रॉयडरी, मतलब एम्ब्रॉयडरी होता है हाथ की कला किया हुआ कैप भी दी। Firoz Shah Bahman marriage with a daughter Devaraya one, Firoz Shah ने शादी की थी देवराय वन की लड़की से। एंड his subsequent battle, क्योंकि आपको पता है Vijaynagar और जो सॉरी कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बाद वो लड़ाई हुई थी, पहले हमने पढ़ा है, तो वो उसको उसके शादी करने के पीस बनाने के लिए उसने अपनी बेटी की शादी कर दी थी देवराय वन ने उसकी बहमनी से। एंड आगे क्या है, his subsequent battles against Vijayanagar have been mention already, हमने पहले मेंशन कर दिया। The struggle for the domination of the Krishna Godavari basin however continued, लगा रहा। In 1419 the Bahmani kingdom received a setback, मतलब उसको धक्का लगा, कैसा लगा, when Firoz Shah Bahmani was defeated by Devaraya one, तो बहमनी देवराय वन ने दोबारा से फिरोज शाह बहमनी को हरा दिया। This defeat weakened the position of Firoz, this was compelled to abdicate, त्याग देना in favour of his brother, तो वो भाग गए अपने ब्रदर को त्याग के दे के। Position Ahmad Shah one who is called saint या वली भी बोलते हैं, अहमद शाह वन को क्या बोलते हैं, सेंट या वली, बहमन शाह का भाई। On account of his association with the famous Sufi saint, Sufi saint Gesu Daraz, Gesu Daraz के साथ इनके कॉन्टैक्ट थे तो इनको वली बोला जाता था, सेंट बोला जाता था। Ahmad Shah continued the struggle for the dominance of the eastern sea board in the South India, तो ईस्टर्न एरिया को कवर करता था। He could not forget that the last battles in which Bahmani Sultan had defeat, तो ये बोल रहे हैं ही कुड नॉट फॉरगेट, वो भूल नहीं पाया द लास्ट टू बैटल्स, पिछली दो बैटल थी in which Bahmani Sultan had been defeated. The ruler of the Warangal had sided with the Vijayanagar empire, जो राजा थे वारंगल के उन्होंने क्या साइड ले ली थी Vijaynagar एम्पायर की, in order to wreak vengeance. Wreak क्या होता है, मतलब किसी चीज़ को अपना गुस्सा डालना, रैक वैसे तोड़ना भी होता है, पर क्या अपने गुस्से को फोड़ना, ये लगा लो वेंजियस, जो वेंजियस है मान लो अपना बदला लेने के लिए। ही इन्वेडेड वारंगल, उसने वारंगल पे अटैक किया and defeated and killed the ruler in the battle, annex most of its territory, बहुत सारी टेरिटरीज को क्या है कब्जे में कर लिया। In order to consolidate his rule over the newly acquired acquired territories, उसने जो क्या अपने राज्य को स्टूड करने के लिए जो उसने एक्वायर्ड की थी टेरिटोरीज उन पे कंट्रोल करने के लिए shifted the capital from Gulbarga to Bidar, Gulbarga से बिदर पे शिफ्ट कर दी थी अपनी territory. After this he return his attention towards Malwa, Gondwana and Konkan. यही बहमनी किंगडम की बात है। अब महमूद गवान के बारे में पढ़ते हैं। The lost loss of Warangal to the Bahmani kingdom change the balance of power in the South India. जो वारंगल क्या है, बहमनी किंगडम के पास चला गया तो बैलेंस ऑफ पावर चेंज हो गया। The Bahmani kingdom gradually expanded. Bahmani kingdom फैला and reach its height of power and territorial limits during the prime ministry of Mahmud Gawan. तो बहमनी किंगडम फैला किसके टाइम पे? महमूद गवान के टाइम पे। The early life of the Mahmud Gawan is obscure. इसकी पहले की लाइफ के बारे में हम ज़्यादा नहीं जानते। He was an Iranian by birth, by birth Iranian थे वो, and was a first at trader, पहले व्यापारी थे। He was introduced to the sultan and soon become a favourite. मतलब उसको एज ए सुल्तान के रूप में लिया गया और वो बहुत फेवरेट हो गया। एंड वो granted the title of Malik ul Tujar. तो मलिक उल उत तुजर उसका उपाधि दे दी, टाइटल दे दिया। Soon he became prime minister of Peshwa. तो पेशवा का प्राइम मिनिस्टर बन गए, ऑफ आएगा यहाँ पे Peshwa. For almost twenty years Mohammad Gawan dominated the affairs of the state. तो उन्होंने डोमिनेट किया स्टेट के जो अफेयर्स थे काम, काम में। He extended the Bahmani kingdom by the making further action in the east. तो ईस्ट में फिर फैल गए वो। And a deep raid in the Vijayanagar territories up to the Kanchi demonstrated the strength of the Bahmani army. तो कांची तक उन्होंने अटैक कर दिया था Bahmani army. Mahmud Gawan major military contribution however was a over running of the western coastal area. उसने क्या वेस्टर्न रनिंग जो area, coastal area, western area, उसको कुचल दिया था, and including Dabhol and Goa को भी, गोवा को भी। The loss of the ports was a heavy blow to Vijayanagar. तो Vijaynagar को बहुत धक्का लगा इनका लॉस होने के लिए। The control of Goa and Dabhol led to the further expansion of the Bahmani overseas trade with Iraq, Iran, internal trade with the manufacturer also grew. तो इनका बिजनेस फैला क्योंकि उन्होंने पोर्ट कब्जा लिया था। Mahmud Gawan also try to settle northern frontiers of the kingdom. उसने नॉर्दर्न एरिया को कंट्रोल करने की चाहिए। Since the time of the Ahmad Shah, Ahmad Shah one के टाइम की बात है, the kingdom of Malwa ruled by Khalji. तो जो मालवा का एमपी में मालवा का एरिया है, जो ईस्ट इधर वेस्टर्न जो एमपी है उसको मालवा बोलते थे, वो खलजी के द्वारा रूल किया जाता था। Had been contending for mastery of Gondwana. तो गोंडवाना की एरिया के लिए भी उन्होंने लड़ाई की, Berar and the Konkan area के। इन दिस स्ट्रगल, जो स्ट्रगल चल रहा था, the Bahmani sultan had sought and secured help of rulers of Gujarat. तो इस स्ट्रगल में उस जो बहमनी ने हेल्प मांगी किसकी, रूलर्स ऑफ गुजरात की। After a good deal of conflict he had been agreed that Kherla and Gondwana Gondwana would go to the Malwa. Gondwana area में जो खेरला है वो जाएगा मालवा के पास, and Berar to the Bahmani king sultan, और बेरार जाएगा बहमनी सुल्तान के पास। However the rulers of the Malwa were always on the look out for seizing Berar. तो जो वहाँ के राजा थे मालवा के, वो देखते थे क्या सीज बेरार को सीज करने के लिए। Mahmud Gawan had to wage a series of bitter battles against Mahmud Khalji of Malwa over Berar. तो महमूद गवान ने क्या किया, सीरीज ऑफ बिटर बैटल्स किया अगेंस्ट मोहम्मद खलजी, मोहम्मद खलजी के of Malwa Berar. He was also able to prevail due to the active help given to him by the ruler of Gujarat. तो वो प्रिवेल मतलब अपना कंट्रोल करने के लिए रूलर ऑफ गुजरात ने उसकी हेल्प कर दी थी, तो वो कंट्रोल करने में कामयाब रहा उस एरिया पे। It would thus be seen the pattern of the struggle in the south did not allow division along the religious line. ये बोल रहे हैं कि अगर ऐसा हो, इसको ऐसा देखा जाए तो पैटर्न ऑफ स्ट्रगल, जो स्ट्रगल था साउथ में, लड़ाई चल रही थी, did not allow division along religious line, धर्म के नाम पर कोई कुछ बटा नहीं हुआ था। पॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशन, ना ही political and strategic consideration and control over the trade and commerce is more important causes of the conflict. तो मतलब स्ट्रेटेजिकल एक जगह के लिए या पॉलिटिकल राजनीतिक मामलों पर ज़्यादा बटे हुए थे आदमी, धर्म के नाम पर नहीं बटे हुए थे। Secondly the struggle between the various states in the North India and the South India did not proceed complete in isolation from each other. तो बोल रहे हैं कि जो स्ट्रगल बिटवीन क्या हुआ था वेरियस स्टेट्स, बहुत सारे स्टेट्स के बीच में, नॉर्थ इंडिया में साउथ इंडिया में कंप्लीटली आइसोलेशन में नहीं चला। In the west Malwa and Gujarat were drawn into affairs of the Deccan. तो मालवा और गुजरात आ गए थे साउथ के कॉन्फ्लिक्ट में। In the east Odisha was also involve, तो उड़ीसा और बंगाल भी इन्वॉल्व थे। And also cast covetous eye, मतलब एक लालसा भरी आँखों से देखा on the commercial rich Coromandel coast, Coromandel coast पे बंगाल और उड़ीसा भी देख रहे थे। द ओडिशा रूलर्स, जो रूलर्स थे, made deep raids into south, south में डीप रेड की उन्होंने इंडिया आफ्टर 1450, 1450 के बाद। And their army reach at far at south in Madurai and territories of the Odisha extended up to the river Krishna, Krishna नदी तक चले गए थे। Their activities further weakened the Vijayanagar empire, उनकी जो एक्टिविटीज़ थी उसने Vijaynagar एम्पायर को कमजोर कर दिया। And was passing through a phase of internal discord following the death of the Devaraya two. Devaraya two की मृत्यु के बाद इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे या डिस्कोर्ड मतभेद चल रहे थे, उसलिए क्या और वीकन हो गया। इन्होंने बंगाल ने उड़ीसा ने भी अटैक कर दिया जो कि यहाँ, अ, कृष्णा नदी तक आता था। Mahmud Gawan carried out many internal reforms also, उन्होंने बहुत सारे इंटरनल रिफॉर्म्स किए। He divided the kingdom into 8 provinces of तरफ, <clears throat> तरफ बोलते थे या किंगडम को प्रांत, 8 प्रांतों में बांट दिया। ईच तरफ वाज गवर्न बाय ए तरफदार, तरफदार के द्वारा राज किया जाता था। Salaries and obligation of each noble was fixed, salary fix थी। For maintaining a contingent of 500 horses a noble received a salary of near about 1 lakh huns per year, 1 lakh हुन्स पर ईयर मिलते थे। 500 घोड़े अगर कोई मेंटेन करता है तो तरफदार जो, the salary could be paid in cash और बाय असाइनिंग ए जागीर, या तो जागीर मिल सकती थी या पैसे मिल सकते थे। Those who were paid by means of jagir were allowed expenses, तो जो क्या थे जागीर को अलाउड करते थे खर्चे पे। And for the collection of rent revenue in every province a tract of land, खलीशा बोलते थे जिसको राजा के अंडर रहती थी, was set apart for the expense of the sultan. Efforts were made measures the land and to fix amount to be paid by the cultivator to the test. तो एफर्ट्स किए गए मेजर करने के लिए लैंड को, भूमि को मापने के लिए, वो fix the amount to be paid by the cultivator to the states, जो उस पर फसल करता वो स्टेट को कितना देगा वो भी फिक्स करने की कोशिश की। Mahmud Gawan was a great patron of arts, कला को बढ़ाते थे Mohammad Gawan. He built a magnificent madrasa और college in the capital of Bidar, Bidar में उन्होंने एक मदरसा खोला। फाइन बिल्डिंग बनाई which was decorated with the colour tile, tiles लगाई एंड वाज 3 स्टोरीज हाई, 3 मंजिला था वो। And accommodation of the 1000 teacher, 1000 teachers का अकोमोडेशन था। And students who were given clothes and foods free, आज के टाइम में भी एजुकेशन फ्री नहीं है, तो देखो उस टाइम पे भी बिदार में फ्री थी एजुकेशन, क्लोथ्स भी दिए, कपड़े भी दिए। Some of most famous scholars of the time belonging to the Iran and Iraq came to be madrasa. तो उस टाइम के जो ईरान एंड इराक के फेमस बंदे थे वो मदरसा में आए और मोहम्मद गवान के टाइम पे। One of the most difficult problem which face the Bahmani kingdom was this strife among nobles. तो बहमनी किंगडम में जो नोबल्स थे उनके बीच में दरारें थी, उन, उनके बीच में झगड़ा होता रहता था। Nobles were divided into long established Deccanis and newcomers. तो लॉन्ग नोबल्स को डिवाइड किया गया था लॉन्ग एस्टेब्लिश डेकनीज जो बहुत टाइम से दक्षिण में सेटल हैं और न्यू कमर्स हैं who were foreigners. इसको अफाकीज आल्सो कॉल्ड गरीब्स या अफाकीज भी बोलते थे फॉरेनर को, या जो गरीब बोलते थे। As a newcomer Muhammad Gawan was hard put to win the confidence of the Deccanis. तो मोहम्मद गवान न्यू कमर थे, इसको गरीब भी बोलते थे या अफकास भी बोलते थे, अफाकीस। तो ये साउथ इंडियन का क्या है, जो डेकनीज थे उनका दिल जीतने में नाकाम भी रहे। Though he adopted a broad policy of conciliation, उसने कॉन्सिलेट करने की, सामंजस्य बैठाने की बहुत कोशिश की। The party strife could not be stopped, उसको पार्टी की जो दरारें फैली हुई थी उसको नहीं रोका जा सका। His opponents managed to poison the ears of the young Sultan who had him expelled in 1482. तो उसके जो खिलाफ जहर भर दिया सुल्तान के कानों में, तो उसने उसको चौदह सौ बयासी में वहाँ से निकाल दिया। Muhammad Gawan who was over seventy years old at the time, सत्तर साल के थे। The party strife now become even more intense, और ज़्यादा दरारें आ गई थी पार्टी में। The various governors became independent, बहुत सारे गवर्नर इंडिपेंडेंट हो गए। Soon the Bahmani kingdom was divided into five principalities. Bahmani kingdom को पांच प्रिंसिपलिटीज में बांट दिया, गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बेरार और बिदर। बेरार और बिदर, अहमदनगर और Golconda and Bijapur. Of these the kingdoms of Ahmednagar, Bijapur and Golconda played a leading role in Deccanic politics. तो इनमें से Ahmednagar, Bijapur and Golconda leading role किया इन्होंने डेक्कन की पॉलिटिक्स में till their absorption in Mughal empire, जब तक ये Mughal एम्पायर में एब्जॉर्ब नहीं हो गए ड्यूरिंग दी सेवनटीन सेंचुरी, सत्रहवीं सेंचुरी तक। The Bahmani kingdom acted as a cultural bridge between the north and the south. Bahmani kingdom क्या था, नॉर्थ एंड साउथ के बीच में एक सांस्कृतिक ब्रिज था, पुल था। The cultural which developed as a result had its own specific features. ऐसे जो कल्चर डेवलप हुआ था उसके अलग से स्पेसिफिक फीचर थे which were distinct from the north India. North India से बिल्कुल अलग थे। This culture tradition were continued by the successor states. जो सक्सेसर स्टेट थे इनके द्वारा कंटिन्यू किया। Also influence the development of the Mughal during the period. Climax of the Vijayanagar empire and its disintegration. Vijayanagar empire कैसे डिसइंटीग्रेट हुआ, उसका क्लाइमेक्स क्या हुआ। As mention earlier there was an confusion in the Vijayanagar empire. Confusion था Vijaynagar एम्पायर में after the death of the Devaraya two 1446 में जो चल गए थे यहाँ से। Since the ruler of the primogeniture, primogeniture जो मतलब स्टार्टिंग में एक आए, मतलब वंशावली में सबसे पहले आए, was not establish in Vijayanagar empire. जो पहले आए तो उससे Vijaynagar एस्टैब्लिश नहीं हुआ था। There was a series of civil war, बहुत सारी वार हुई among the various contender of the throne.
Many feudatories assume independence in the process. The ministers become very powerful. Minister बहुत powerful again began to exact peasants. तो उन्होंने क्या किया, प्रेजेंट्स देने स्टार्ट किए या हैवी टैक्स लगाए from the people and causing considerable distress to them. उनको बहुत चिढ़ाया, डिस्ट्रेस दिया, दबाव दिया। The authority of the Raya shrunk to Karnataka. Rai की जो अथॉरिटी थी श्रंक मतलब सिकुड़ गई थी कर्नाटका में and to some portion of the western Andhra Pradesh, Andhra Andhra region में भी सिकुड़ गई थी। The rulers were sunk in pleasure and neglected the affairs of the state. तो सिंक की सेकंड फॉर्म में संक, तो रूलर क्या थे, डूब गए थे खुशी में, मतलब प्लेजर खुशी में, neglected the affairs of the state. After some time the throne was usurped, मतलब पलट दिया by the king minister Saluva. Saluva के द्वारा जो इसका मिनिस्टर था वो आ गए यहाँ पे। The earlier dynasty thus came to be end. तो पहले की जो डायनेस्टी थी एंड हो गई बहमनी, no Vijayanagar. Saluva restored internal law and order. Saluva ने क्या है इंटरनल लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर किया and found a new dynasty. This dynasty too soon came to end. वो डायनेस्टी भी जल्दी ही एंड हो गई। Ultimately a new dynasty called the Tuluva dynasty, उसके बाद सुलवा के बाद तुलवा dynasty I, was founded by Krishna Deva. Krishna Deva Raya ने फाउंडेड कर दी, जो 1509 से 1530 तक रहे। Was the greatest figure of this dynasty. Some historians consider him the greatest of the Vijayanagar rulers. तो Vijaynagar के जो राजा थे उनसे सबसे ये महान माने गए। Krishna Deva and had only to reestablish internal law and order. उसने अंदर का लॉ एंड ऑर्डर ही रीएस्टैब्लिश करना था। And he had also to deal with the old rivals of Vijayanagar empire. जो ओल्ड राइवल्स थे, विवाद थे जिनके साथ, उनको भी कंट्रोल करना था। नेमली क्या कहना था, successor of the Bahmani kingdom and the state of Odisha. तो बहमनी किंगडम के सक्सेसर या जो उड़ीसा के, who had usurped many Vijayanagar territory, जिन्होंने पलट दिया था बहुत सारी Vijaynagar एम्पायर को। In addition he had to contend with the Portuguese also. उसको पोर्तुगीज के साथ लड़ना पड़ा। Whose power was slowly growing, जिनकी पावर बढ़ रही थी। There were using their control over the seas brought the smaller vassals. जो छोटी छोटी जागीरों को उन्होंने जीत लिया था Vijaynagar एम्पायर के in coastal areas in order to gain economic and political concession. They had even offered to buy neutrality of the Rai. उन्होंने क्या है मतलब ऑफर्ड किया, even offered to buy neutrality, जो राय थे देवराय थे उनको भी कंट्रोल करने की कोशिश की उन्होंने, कृष्ण देवराय को भी। Promising him assistant in recovering Goa from Bijapur. <clears throat> उन्होंने कहा कि आप बीजापुर को गोवा से, मतलब बीजापुर से गोवा छिनवाने में आपकी हेल्प करेंगे, आप हमें भी मतलब कुछ फेवर करो। And giving him in a monopoly in the supplies of horses, घोड़े भी देने का प्रॉमिस किया। A series of battle lasting seven years, मतलब जो बैटल लड़ाई हुई जो सात साल तक चली। Krishna Deva Raya first compelled ruler of Odisha to restore.
उन्होंने कहा कि कंपेल फोर्स किया रूरल जो राजा थे उड़ीसा के उनको रिस्टोर टू Vijaynagar, Vijaynagar को देने के लिए all the territories up to river Krishna, river Krishna तक। हैविंग the strength himself, उसने अपने आप को ऐसे स्ट्रेंथ किया। Krishna Deva renewed the old struggle for the, उन्होंने दोबारा जो स्ट्रगल चालू था ना तुंगभद्रा दाव के लिए उसको रिन्यू कर दिया। And this led to a hostile alliance, तो अब होस्टाइल दोनों के बीच झगड़े हो गए, alliance between the two main opponents Bijapur and Odisha, Bijapur and Odisha के बीच में झगड़े हो गए। Krishna Deva made grand preparation for the conflict, उन्होंने बहुत तैयारी कर ली थी कृष्णा देव राय ने। He open the hostilities by overrunning Raichur and Mudgal, तो उन्होंने रायचूर और मुदगल को जीतने के बाद हॉस्टिलिटी ओपन कर दी कुचलने के लिए हॉस्टल उनको। In the battle which followed, जो लड़ाइयों में the Bijapur ruler was completely defeated, Bijapur के जो राजा थे बिल्कुल डिफीट हो गए थे 1520 में। He was pushed across the river Krishna, मतलब उसको भगा दिया कृष्णा नदी के पार, barely escaping with his life, मुश्किल से उसने अपनी जान बचाई। In the west the Vijayanagar army is reached Belgaum, west में क्या था, Vijaynagar आर्मी पहुँच गई थी बेलगांव में। Occupied and sacked Bijapur, Bijapur को लूटा for a number of days and destroyed Gulbarga before a truce was made. जब तक संधि हुई तब तक युद्ध विराम हुआ, तब तक उन्होंने गुलबर्गा को बहुत लूटा Vijaynagar एम्पायर ने। Thus under Krishna Devaraya Vijayanagar emerged as the strongest military power in the south, मतलब Vijaynagar कृष्ण देवराय के अंडर में Vijaynagar बहुत फल फूल गया था। However in their eagerness to renew the old feuds, तो जो उनकी पुरानी मलकियत थी उनको लेने की ईगरनेस में, उत्सुकता में, the southern power largely ignore the danger, उन्होंने डेंजर को इग्नोर किया पोज टू देम, जो उन पर खतरा मंडरा रहा था, to their commerce by the rise of the Portuguese, जो पुर्तगाली वहाँ पे अपने आप को स्ट्रेंथन कर रहे थे। Unlike the Cholas, the sum of the earlier Vijayanagar ruler Krishna Devaraya seems to have paid scant attention to the development of navy. जैसे चोला ने अपनी नेवी को बढ़ाया था, इन्होंने कम ध्यान दिया उस पर। The condition in Vijayanagar during this period was are described by a number of foreigner travellers travellers. जो कंडीशन थी Vijaynagar एम्पायर में इस पीरियड के दौरान describe by a number of foreign travellers आए थे यहाँ पे। पायस एक इटालियन जो है who spend a number of years, Pius ने क्या बहुत ज़्यादा टाइम बिताया एट कृष्णा देव राय कोर्ट, कृष्णा देवा के कोर्ट में, and has given a glowing account of his personality, मतलब अपनी पर्सनैलिटी को दिखाया उन्होंने। But he remarks he is a great ruler and a man of much justice, मतलब बहुत बड़े राजा थे और जो जस्टिस को ध्यान देते थे। But subject to sudden fits of rage, कुछ कुछ मतलब उनको दौरे पड़ते थे गुस्से के, ये बोल रहे हैं। ही चेरिश हिज सब्जेक्ट्स, उसने मतलब अपने सब्जेक्ट्स को अच्छे से एम्बेलिश किया, उसको सजाया कैसे। And his solicitude for their welfare become proverbial. Solicitude मतलब क्या होता है, कंसर्न, चिंता जो होती है उनके वेलफेयर के लिए उस प्रोवर्बियली कुछ मतलब बढ़ा चढ़ा के बोला। He also tried to create a more centralised administration by ousting the old Nayakas from the Tungabhadra Doab. उन्होंने सेंट्रलाइज करने की कोशिश की, नायकों को वहाँ से हटा के and bringing under direct administration. Krishna Deva Raya was also a great builder. वो बहुत अच्छे बिल्डर थे। He build a new town near the Vijayanagar and dug an enormous tank which was also use for irrigation purpose. एक टैंक भी खुदाया जहाँ पे सिंचाई होती थी। He was a gifted scholar of Telugu and Sanskrit. Telugu and Sanskrit के बहुत अच्छे स्कॉलर थे। <coughs> Sorry. Of his many works only one in Telugu on polity and drama in Sanskrit available today. एक तेलुगु पॉलिटी पे है एंड ड्रामा है एक संस्कृत में। His reign mark a new era in Telugu literature. Telugu literature में उसकी जो शासनकाल है उसको एक नया बताया गया है। And when imitation of Sanskrit works gave place to independent works, मतलब कॉपी करने की कोशिश की संस्कृत वर्क के, इसलिए इंडिपेंडेंट वर्क्स हो गया। He extended his patronage to Telugu, Kannada, Tamil poets alike. Foreigner travellers like Barbosa, जो Barbosa, Paes and the Nuniz speak of his efficient administration and prosperity of the empire under the sway. Prosperity थी बहुत, इसका एम्पायर फला फूला हुआ था। The Vijayanagar rulers are considered great protector of Hinduism. Vijaynagar के राजाओं को बोला गया ग्रेट प्रोटेक्टर थे हिंदुइज्म के। Under their patronage a large number of temple, schools and maths were built. बहुत सारे टेंपल, मंदिर और मठ्स बनाए गए। In his this period temples became very elaborate in structure. Temple बहुत बड़े बड़े बनाए गए थे। And organisation even old temples were amplified the addition of pillared halls, pavilions and subordinate structure बना दिया था, उनका भी रिनोवेशन करा दिया था। However, speaking of the broad toleration that prevailed in the empire of the Krishna Deva, Barbosa says the king allows such freedom that every man may come and go alive according to the own creed. मतलब जैसे वो अपनी जाति में आ रहा है ऐसे आ जा सकता है, जैसे ऐसे उसने माहौल बनाया विदाउट सफरिंग एनी अनोयंस, बिना किसी चिड़के, without inquiring whether is a Christian, Jew और मूर या हीथन, मतलब कोई भी अलग जाति का उसको कोई भेदभाव नहीं किया। Barbosa also pays tribute to Krishna Deva for his justice equality prevailing in empire. तो जस्टिस भी अच्छा करता था, बरबोसा ने उसकी बड़ाई की कृष्ण देव राय की इस चीज़ के लिए। After the death of the Krishna Deva 1530, there was a struggle for succession among the his relation since his sons all were minor. बच्चों में झगड़ा था। Ultimately 1543 Sadashiv Raya ascended the throne. Devaraya के बाद सदाशिव राय आए थ्रोन पे एंड रीन टिल 1567, 1567 तक राज किया। But the real power lay in the hands of the triumvirate. Triumvirate मतलब तीनों के बीच में, in which leading the person Ram Raja, Ram Raja was able to play off the various Muslim power against the one another. Ram Raja थे जिन्होंने क्या है इनके बीच में मतलब ती, तीन आदमियों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट आया। ही इंटर दी उन मुस्लिम को भी power he play off the various Muslim, उसने मतलब खेला बहुत सारे मुस्लिम्स के साथ। He entered into the commercial treaty and the Portuguese whereby the supply of forces of the Bijapur rules were stopped.
उन्होंने क्या है कॉमर्शियल ट्रीटी भी की पोर्तुगीज़ के साथ, जहाँ पे क्या था उन्होंने घोड़ों की सप्लाई बंद कर दी थी बीजापुर में। And in a series of war he completely defeated the Bijapur ruler. वहाँ बीजापुर के राजा को हरा दिया उन्होंने। And also inflicted humiliating defeats on Golconda and Ahmednagar. Ahmednagar और गोलकुंडा पे बहुत सारी मतलब एक ह्यूमिलेटिंग ह्यूमिलेशन करने वाली हार दी। It seems that Ram Raja had no longer larger purpose than the maintain a balance power of favourable to Vijayanagar between the three powers. तीन पावर के बीच में वो एक अपनी पावर बनाना चाहता था। At length they combined to inflict a crushing defeat on Vijayanagar and Bannihatti near Talikota. मतलब यही एट लेंथ लंबे तौर पर क्या करना चाहते थे, क्रशिंग डिफेंट करना चाहते थे Vijaynagar पे Bahmani Bannihatti near Talikota in 1565। There is also called battle of Talikota and battle of Raksa Tangadi. Ram Raja was surrounded, taken prisoner immediately and executed. Ram Raja को मतलब पकड़ा गया, उसको जेल में डाला गया, उसको फांसी दे दी गई। It is said that near about 1 lakh Hindus were slain. Slain का था काट डालना। During the battle Vijayanagar was thoroughly looted and looted in ruins. Ram Raja वहाँ पे मर गए 1565 में राक्षस तांगड़ी की लड़ाई में, और वो बिल्कुल वहाँ पे आदमी बहुत सारे काटे गए। The battle of Bannihatti is generally considered to mark the end of the great age of Vijayanagar empire. खत्म हो गया। Although the kingdom lingered on the almost 100 more years, उससे 100 साल भी चला। Its territory decreased continually and Rai no longer continued in the political affairs in the South India. South India में फिर कोई पॉलिटिकल अफेयर्स में नहीं रहा। आज के लिए इतना ही, क्योंकि लाइक मैं पिछले 1 आवर से बोल रहा हूँ, तो like I am feeling like choke throated, ऐसे ही मैं गला जैसे बैठ सा गया है। एंड कल हम आगे इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। That is all for today. Thank you very much. Bye.